जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से एक नए अपडेट के साथ। यहां पर एसएससी एमटीएस एंड हवलदार भर्ती 2024 के जो एप्लीकेशन स्टेटस है, फॉर्म के स्टेटस है, वो यहां पर जारी कर दिए गए हैं। जी हाँ, यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप मैं आपको पूरी जानकारी देने वाला हूँ कैसे आप अपना जो एप्लीकेशन स्टेटस है वो यहाँ पर चेक करेंगे। साथ में एडमिट कार्ड आपका कब तक जारी होगा, ठीक है, इसके बारे में भी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में देने वाला हूँ। वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा। चैनल पर नए हैं तो हर अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा। चलिए जानते हैं कैसे आप चेक करेंगे अपना एप्लीकेशन स्टेटस कि आपका जो फॉर्म है वो एक्सेप्ट हुआ है या रिजेक्ट हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि विंडो ओपन हो चुकी है, जो आपके जो है एसएससी ने ऑफिशियली अगर बात करें तो ऑफिशियली वेबसाइट पे आपको ये अपडेट मिलेगी। और मैं यहाँ पर आपको बताऊंगा कि कौन-कौन से रेजिन्स का जो है जारी हो चुका है और कौन-कौन से रेजिन्स है जिनका आना बाकी है। देखिए, इसको आपको चेक करने के लिए आपको सिंपल सा यहाँ पर अपना रजिस्ट्रेशन नंबर जो है लगेगा। आपने फॉर्म फिलअप किया तो जो भी आप लोगों का जो है रजिस्ट्रेशन नंबर है वो यहाँ पर आपको फिलअप करना है। उसके बाद जो है यहाँ पर आप इससे भी कर सकते हैं, कैप्चा डाल के सीधा सा, ठीक है, रजिस्ट्रेशन नंबर और कैप्चा आप डाल लेंगे। उसके बाद अगर आपके पास रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं है तो यहाँ पर आप अपना नाम जो है डालेंगे, जो भी आपका नाम है। उसके बाद यहाँ पर जो डेट ऑफ बर्थ है अपनी वो यहाँ पर आप सिलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। डेट ऑफ बर्थ सिलेक्ट करने के बाद जो है यहाँ पर आप लोगों को जो है जो कैप्चा दिया है ये कैप्चा आपको डाल के जो है नेक्स्ट पर क्लिक कर लेना है। तो यहाँ से आपका जो एप्लीकेशन स्टेटस है वो दिखाई देगा अभी कि आपका जो फॉर्म है वो एक्सेप्ट हुआ है या रिजेक्ट हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर देखेंगे कौन-कौन से रीजन्स है जिनका जो है एप्लीकेशन स्टेटस का लिंक एक्टिव कर दिया गया है उसको, और बाकी जो आपके रीजन्स है, ठीक है, वो बचे हुए हैं वो कब तक यहाँ पर आपको दिखाई देंगे। तो अपना एप्लीकेशन स्टेटस और एडमिट कार्ड का स्टेटस देखने के लिए आपको आ जाना है गूगल में और यहाँ पर आपको सर्च करना है एसएससी, ठीक है। एसएससी आप सर्च करेंगे, एसएससी सर्च करेंगे तो आपकी जो एसएससी की पुरानी वेबसाइट है, ठीक है, एसएससी स्टाफ सिलेक्शन कमीशन जो आपकी SSC dot N I C dot in है, इसका डायरेक्टली लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है। ये जो वेबसाइट है इस पर आपको जो है अपना एडमिट कार्ड या फिर एप्लीकेशन स्टेटस चेक करना है, ठीक है। यहाँ पर आप आएंगे, अब यहाँ पर आने के बाद आपको जो है यहाँ पर आप देख पा रहे होगे एडमिट कार्ड वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा है, ठीक है। इसी में आपका फॉर्म का स्टेटस, एप्लीकेशन स्टेटस या फिर आप बोल सकते हैं आपके एग्जाम सिटी और डेट की इन्फॉर्मेशन और एडमिट कार्ड का प्रिंट जो है यहीं से आएगा। एडमिट कार्ड पे आप क्लिक करेंगे, एडमिट कार्ड पे क्लिक करने के बाद जो है यहाँ पर आप लोगों को जो है नेक्स्ट आपके जो है अलग अलग जो रीजन्स है वो यहाँ पर शो हो जाएंगे, ठीक है। जैसा कि यहाँ पर आप देख पा रहे होगे ईस्टर्न रीजन, कोलकाता जो है Karnataka, Kerala region, southern region, north region, ठीक है, और वेस्टर्न रीजन। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, अपने रीजन्स पर जो है क्लिक करना है। यहाँ पर अगर आपको पता नहीं कि आपका स्टेट किस रीजन में आता है तो वो भी यहाँ पर आप देखेंगे। तो देखिए यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो आपका जो नॉर्थ रीजन है, ठीक है, उसमें आपका दिल्ली, राजस्थान और उत्तराखंड आ जाएगा, ठीक है। फिर अगर हम बात करें सेंट्रल रीजन की तो इसमें आप लोगों का यूपी और बिहार आता है, ठीक है। फिर आपका ईस्टर्न रीजन है, ईस्टर्न रीजन में आप देखेंगे वेस्ट बंगाल, ठीक है, झारखंड, ये आप लोगों के जो है ईस्टर्न रीजन में आ जाएंगे। फिर वेस्टर्न रीजन की अगर बात करते हैं तो यहाँ पर आपका गुजरात और महाराष्ट्र जो है ये आपका जो है वेस्टर्न रीजन में आता है, ठीक है। फिर आपका साउथर्न रीजन है, साउथर्न में आपका जो आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, तमिलनाडु आ जाएगा। फिर वेस्टर्न रीजन आपका जो है उसमें आप देखेंगे जम्मू कश्मीर, पंजाब, हरियाणा और हिमाचल प्रदेश। आप अपने स्टेट के हिसाब से अपना रीजन सिलेक्ट कर लीजिएगा और क्या यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक है। फिर आपका नॉर्थ रीजन की अगर हम बात करें तो आंध्र प्रदेश, ठीक है, अरुणाचल प्रदेश, ये आपका जो है नॉर्थ वाले जितने भी स्टेट हैं। और फिर अगर बात करें एम पी आर रीजन में मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ जो है दो रीजन से यहाँ पर आते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप अपना जो है रीजन सिलेक्ट करेंगे। अभी हम बात करें तो ईस्टर्न रीजन का जो है यहाँ पर आपका जो है आ चुका है। ईस्टर्न रीजन वाला जो एप्लीकेशन स्टेटस है वो अभी आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। देखेंगे यहाँ पर now your application status multitasking non technical staff havildar 2024, ठीक है। इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है आपका एप्लीकेशन स्टेटस वाला पेज ओपन होकर आ जाएगा। जैसे यहाँ पर एप्लीकेशन स्टेटस के लिए आपको रजिस्ट्रेशन नंबर और आपका जो है नेम और डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर डालना होगा। उसी अकॉर्डिंग अगर देखें तो सेम प्रोसेस रहेगा। मैंने जैसा अभी एप्लीकेशन स्टेटस चेक करने का प्रोसेस बताया, अपना जो आपका रेजिन है उस पर आपके लिंक पर क्लिक करना है। फिर आप जो है इस वेबसाइट पर आ जाएंगे। इस जो है पेज पर आपको जो है अपनी डिटेल्स डाल के अपना एप्लीकेशन स्टेटस चेक कर लेना है। और जो आपका एग्ज़ाम सिटी और डेट की इन्फॉर्मेशन आएगी, ठीक है, एडमिट कार्ड आएगा तो सेम प्रोसेस भी रहेगा। आगे की जो अपडेट्स है मैं आपको देते रहूँगा। चैनल को सब्सक्राइब करके ध्यान से बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ। जय हिंद।